शरीर से डिटैच होके बाबा के साथ हम गोपी बन के, बाबा हमारा प्रीतम है, हम बाबा के गोप गोपियां हैं, तो प्यार में मगन हो जाएंगे। नशे में हम मस्त गोपियां हैं, गोप गोपियां, उसी स्मृति में लवलीन अवस्था का अनुभव करेंगे। बाबा सिर्फ मेरे लिए आए हैं इस धरती पर। स्वयं भगवान भगवान हमारे साथ है, खुदा दोस्त। तो हम निश्चिंत हैं। जो भी चिंताएं बाप को दे दे, जो भी कमियां हैं बाबा को बता दे। स्थूल और सूक्ष्म कमियों को गहराई से सोच के बाबा को अर्पण कर दे, जिससे मैं आत्मा शुद्ध बन जाऊंगी। तो बाबा के प्रेम में मगन हो जाएंगे। देह भान से न्यारा, मैं अनमोल रतन हूँ।
इसी स्मृति में दो मिनट रहेंगे। एक बाप, दूसरा मैं और तीसरा न कोई। अपने दिल में सिर्फ बाबा को स्थान दे दे। जैसे दिखाते हैं हनुमान के हृदय में सिर्फ राम था, हमारे दिल में सिर्फ शिव बाबा है। ओम शांति। आज का मुरली सुनते हैं। आज 21 मई सतहत्तर का मुरली है। इस मुरली में विशेष बाबा ने सेवाधारी के लक्षण बताया है, हमारी सेवा कैसे होनी चाहिए। जैसे हम कहते हैं हमने चार घंटा सेवा की, छह घंटा सेवा की, लेकिन बाबा कहते हैं अभी चार घंटे या छह घंटे का सेवाधारी मत बनो। तो क्या करना है, सदा सेवाधारी ही रहना है। बैठते हैं तो भी सेवा, खाते हैं तो भी सेवा, चलते हैं तो भी सेवा, ऐसे सेवाधारी बनना है। अर्थात हमारा हर कर्म में सेवा होनी चाहिए। और दूसरा, दृष्टि से साक्षात्कार कराना है, ऐसे साक्षात्कार मूर्त अभी बनना है। हम्म, बाबा कभी बोलते हैं साक्षात्कार का चाबी मेरे पास है, तो आज बाबा बोल रहे हैं दृष्टि से सभी को साक्षात्कार करो। और बाबा ने ये भी बताया, जो भी हमारे संबंध संपर्क में आते हैं उनको शांति का या शीतलता का या सहारे का अनुभव होना चाहिए। हम्म, हमारे सारे दिन में हमारे साथ कितने लोग संपर्क में आए, क्या संपर्क में आने के बाद डिस्टर्ब होके गए या खुश होके गए, ये चेक करना पड़ेगा मुरली के बाद। हम्म तो ये होमवर्क भी रहेगा। तो आज के मुरली सुनते हैं, विशेष कैसे सेवादारी बनना है इसके ऊपर है। टाइटल दिया है संगमयुगी ब्राह्मण जीवन का विशेष गुण और कर्तव्य। ठीक है, अपने वर्तमान संगमयुगी ब्राह्मण जीवन की विशेषता को जानते हो? बाबा पूछ रहे हैं। अपने विशेष गुण और कर्तव्य को जानते हो? हम्म अभी संगमयुगी ब्राह्मण है हम, हमारा विशेषता क्या है, हमारा विशेष गुण क्या है और कर्तव्य क्या है? हम्म सभी को सोचना है। हमारा विशेषता क्या क्या है, आप लिस्ट बना सकते हैं। हमारा विशेष गुण क्या है और कर्तव्य क्या है। जो गुण और कर्तव्य और कोई भी युग में नहीं हो सकता, वह कौन सा विशेष गुण है? नॉलेजफुल मास्टर ज्ञान सागर और कर्तव्य है विश्व सेवाधारी अर्थात गॉडली सर्विसेबल। हम्म क्या क्या विशेष गुण है? हम नॉलेजफुल भी हैं अर्थात मास्टर ज्ञान सागर भी हैं, और हमारा कर्तव्य क्या है? विश्व सेवाधारी अर्थात गॉडली सर्विसेबल आत्माएं हैं। दोनों विशेषताओं को निरंतर स्मृति में रखते हो, बाबा पूछ रहे हैं। मास्टर ज्ञान सागर भी हैं और विश्व सेवाधारी भी हैं। ये दो विशेषताओं के ऊपर आज का आज की मुरली है। आप लोग कहलाते भी हो कि हम वर्ल्ड सर्वेंट या विश्व सेवाधारी हैं। वर्ल्ड सर्वेंट की परिभाषा क्या है? किसको वर्ल्ड सर्वेंट कहा जाता है? बाबा पूछ रहे हैं आज। हम्म उनके लक्षण क्या होते हैं? वर्ल्ड सर्वेंट के लक्षण क्या होते हैं? लक्ष्य क्या होता है और प्राप्ति क्या होती है? विश्व सेवादारी अर्थात सर्विसेबल का लक्षण सदैव यही रहता है कि विश्व को अपनी सेवा द्वारा संपन्न व सुखी बनावे।
हम्म विश्व सेवादारी अर्थात सर्विसेबल का लक्षण सदैव यही रहता है कि विश्व को अपनी सेवा द्वारा संपन्न व सुखी बनाए। किससे? जो अप्राप्त वस्तु है, ईश्वरीय सुख, शांति और ज्ञान धन से, सर्व शक्तियों से, सर्व आत्माओं को भिखारी से अधिकारी बनावे। हम्म, सभी को चेक करना है हमारा लक्ष्य क्या है, सेवा करने की लक्ष्य क्या है। हम्म ईश्वरीय सुख, शांति और ज्ञान का धन और शक्तियों से आत्माओं को भरना है, यही हमारा लक्ष्य होनी चाहिए। क्योंकि विश्व सेवादारी सदा कल्याण और रहम की दृष्टि से सबको देखते हैं, इसलिए सदा यही लक्ष्य रखना, लक्ष्य रहता कि विश्व का परिवर्तन करना ही है। यही लगन रात दिन रहती है। हम्म तो चेक करना है हमारा लक्ष्य क्या है, विश्व परिवर्तन करना। हम्म, इतना गहराई से लक्ष्य रखा है। हम्म क्या हमको ये महसूस होता है कि विश्व का परिवर्तन करना है अभी? हाँ, हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज्यादा है। हम्म, विश्व परिवर्तन करना है, क्योंकि ये रहने लायक नहीं है अभी। हमको इसको बदल के फिर से नया विश्व बनाना है। तो रात दिन यही लगन रहनी चाहिए करके बाबा बोल रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट, सेवादारी के लक्षण क्या दिखाई देंगे? सेवादारी अपना हर सेकंड संकल्प, बोल, कर्म, संबंध, संपर्क सेवा में ही लगाते हैं। सेवाधारी सेवा करने का विशेष समय नहीं निश्चित करते कि चार घंटे छह घंटे की सेवादारी है। हर कदम में अथक सेवा ही करते रहते हैं। हम्म तो क्या करना है हमको? हर कदम में अथक सेवा करनी है, अर्थात हम्म, चलते फिरते, उठते बैठते, खाते पीते सब क्या करना है, सेवा ही करनी है। इसलिए ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, कर्मयोगी भी हमको बनना पड़ेगा। बाबा बोल रहे हैं उनके देखने में, चलने में, खाने में, पीने में, सब में सेवा समाई हुई होती है। मुख्य सेवा के साधन चार हैं, स्मृति, वृत्ति, दृष्टि और कृति। इस सब प्रकार से सेवा में तत्पर होगा। जो सच्चे सेवादारी होंगे वो चार साधन से सेवा करेंगे, सेवा में तत्पर होंगे। पहला, स्मृति द्वारा सर्व आत्माओं को समर्थी स्वरूप बनाएगा।
स्मृति द्वारा सर्व आत्माओं को समर्थी स्वरूप बनाएगा। दूसरा, वृत्ति द्वारा वायुमंडल को पावन और शक्तिशाली बनाएगा। तीसरा, दृष्टि द्वारा आत्माओं को स्वयं का और बाप का साक्षात्कार कराएगा। और चौथा, कृति द्वारा श्रेष्ठ कर्म करने के अपने आप को निमित्त बनाकर हिम्मत दिलाने की प्रेरणा दिलाएँगे। ठीक है, ये चार याद रखना है, स्मृति, वृत्ति, दृष्टि और कृति में कैसे सेवा करनी है। हम्म, ये चार। ऐसी सेवा, ऐसा सेवाधारी स्वयं के रात दिन के आराम को भी त्याग कर सेवा में ही आराम महसूस करेंगे। ऐसे सेवाधारी हो, सेवाधारी के संपर्क में रहने वाले व संबंध में रहने वाले आत्माएँ उनकी समीपता व साथ से ऐसे अनुभव करेंगे जैसे शीतलता व शक्ति शांति के झरने के नीचे बैठे हैं, वह कोई सहारा व किनारे के प्राप्ति का अनुभव करेंगे। हम्म, ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो दूसरों का अनुभव हो, हमारे साथ जो भी संबंध संपर्क में आते हैं उनको क्या अनुभव होना चाहिए? जैसे शीतल झरने के पास बैठे हैं तो शीतलता का अनुभव होगी, या तो शांति का, शक्ति का, आ, ऐसे अनुभव होना चाहिए। शीतलता का अनुभव दूसरों को होना चाहिए। दूसरों से क्या फीडबैक मिल रहा है हमको? क्या हमारे सहारे, हमारे साथ रहने से उनको सहारा का अनुभव हो रहा है? ये चेक करना पड़ेगा। तो दूसरा ऐसे नहीं समझे कि इनके साथ जाने के बाद सिर दर्द ज्यादा हो गया या कष्ट ज्यादा हो गया, हम गुस्सा कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम्म, क्या होना चाहिए? चार, तीन बात बाबा ने कही, शीतलता, शक्ति और शांति का अनुभव होना चाहिए और सहारे का अनुभव भी होना चाहिए। तो ये भी चेक करने की पॉइंट है। ऐसे सेवाधारी के संकल्प व शुभ भावनाएँ, शुभ कामनाएँ सूर्य, सूर्य की किरणें मुआफिक चारों ओर फैलेंगी।
जैसे सेवाधारियों के जड़ चित्र अल्पकाल के लिए अल्पकाल की कामनाएँ पूर्ण करती हैं, ऐसे चैतन्य चरित्रवान सेवाधारी सदा काल के लिए संपूर्ण कामनाएँ पूर्ण करेंगी। हम्म सेवाधारी जड़ चित्र क्या कर, करेगा? अल्पकाल के लिए कामनाएँ पूर्ण करती हैं, लेकिन हम कौन है अभी? चैतन्य चरित्रवान सेवाधारी हैं, तो सदा काल के लिए सर्व के कामनाएँ पूर्ण करनी है। इसलिए कामधेनु का गायन है। जैसे कोई खान संपन्न होती है तो जितना चाहे उतना संपन्न हो सकता है, और हद की खान से और ही हद की खान से विशेषता होगी। हद की खान से एक वस्तु मिलेगी, लेकिन यह विचित्र खान है जिसको जो चाहिए वह मिल सकता है। ट्रेजर हम्म ट्रेजर से क्या मिलता है? हम्म, वो स्थूल ट्रेजर से कोई एक वस्तु मिल सकता है, लेकिन यहाँ सब प्राप्तियाँ देनी पड़ेगी। ऐसा सेवादारी तड़फती हुई आत्माओं को सहज ही मंजिल का अनुभव कराता है। हम्म, ऐसे सेवादारी तड़फती हुई आत्माओं को सहज ही मंजिल का अनुभव कराता है। अंडरलाइन करना। सदा हर्षित, सदा संतुष्ट, इस प्राप्ति का वरदान सेवाधारी को स्वतः ही प्राप्त होता है, क्योंकि वह जानते हैं कि हर आत्मा का भिन्न भिन्न पात्र है। पार्टधारी के किसी भी प्रकार का पार्ट को देख असंतुष्ट न हो। वो क्यों ऐसा कर रहे हैं, ये क्यों ऐसा कर रहे हैं, वो क्यों गुस्सा करते हैं, वो क्यों गाली देते हैं, ऐसा नहीं। पार्टधारी के किसी भी प्रकार का पार्ट को देख असंतुष्ट न हो। ऐसे सेवाधारी के मन से सदैव हर्षित और संतुष्ट रहने की गीत कौन सा निकलता है? वाह बाबा वाह, वाह मेरा पार्ट वाह, और वाह मीठा ड्रामा वाह। तो ये बहुत डीप पॉइंट है। किसी का भी पार्ट देखने के बाद हमारे में प्रश्न न आए, ये क्यों ऐसा करता है, वो वो क्यों ऐसा करता है। हम्म, सभी के पार्ट देख के क्या आना चाहिए? वाह बाबा वाह मेरा पार्ट, वाह मीठा ड्रामा।
हम्म, ये बहुत मुश्किल काम है, लेकिन करना ही है, हमको बनना ही है ऐसा। जब स्वयं सदा यह मन का गीत गाते तभी सर्व आत्माएँ भी अभी भी और सारे कल्प में भी उनकी वाह वाह करती हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, ऐसे सेवाधारी सदा विजय के मालाधारी होते हैं। हम्म, नवरात्रि का लास्ट दिन का स्वरूप क्या है? सिद्धिदायिनी, माना जो विजय को पाई है, जिसने विजय को पाई है वही सिद्धिदायिनी है, ये स्वरूप। ऐसे सेवाधारी सदा विजय के मालाधारी होते हैं। सफलता स्वतः अधिकार है, इसी निश्चय और नशे में रहते हैं। सदा संपन्न और बाप के समीप का अनुभव करते हैं। यह है सेवाधारियों की प्राप्ति। तो ऐसे लक्ष्य और लक्षण और प्राप्ति का अनुभव करते हो। जब ब्राह्मणों के जीवन का विशेष कर्तव्य ही यह है, अपने कर्तव्य को यथार्थ रीति से निभा रहे हो। एक है बाप से प्रीत की रीति निभाना, दूसरा है कर्तव्य निभाना। हम्म, दो निभाने के लिए बाबा बोल रहे हैं, एक बाप से प्रीत की रीति निभाना है, दूसरा है हमारा कर्तव्य निभाना है, जो सेवा का कर्तव्य है, विश्व सेवाधारी का कर्तव्य है, उसको निभाना है। तो दोनों निभाने वाले हो, सिर्फ कहने वाले हो? सिर्फ कहने वाले तो नहीं हो ना, कहने वाले नहीं करने वाले बनो, समझा? सेवाधारियों का महत्व क्या है? अच्छा, ऐसे दिन रात सेवा में तत्पर रहने वाले, संपन्न बन सर्व को संपन्न बनाने वाले, सर्व स्वरूप से ऑलराउंड सेवा करने वाले, सदा सर्व प्रति कल्याण और रहम की भावना रखने वाले, ऐसे विशेष सेवाधारियों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। हम्म, ऐसे बनाने वाले बाप को भी हमारा याद प्यार नमस्ते। नेक्स्ट पार्टियों के साथ पहला, सदैव एक मंत्र याद रखो, बाप को दिल का सच्चा साथी बना कर रखेंगे तो सदा अनुभव करेंगे खुशियों की खान मेरे साथ है। हम्म, क्या करना है? बाप को दिल का सच्चा साथी बनाकर रखेंगे तो अनुभव क्या करेंगे? खुशियों की खान मेरे साथ है। सदा इस संग का रूहानी रंग लगा रहेगा। हम्म, रंग के बारे में आप बात कर रहे थे तो बाबा बोल रहे हैं अभी सदा इस संग की रूहानी रंग लगा रहेगा, क्योंकि बड़े से बड़ा संग है सर्वशक्तिवान का। सत्संग की महिमा है तो सदा बुद्धि द्वारा सत बाप, सत शिक्षक, सतगुरु का संग करना यही सत्संग है। सत्संग की महिमा है तो सदा बुद्धि द्वारा सत बाप, सत शिक्षक, सदगुरु का संग करना यही सत्संग है। ये डेफिनेशन याद रखना है। सत्संग का डेफिनेशन बाबा ने दिया है अभी। सत्संग किसको कहा जाता है, इसको याद रखना है। इस सत्संग में रहने से सदा हर्षित और हल्के रहेंगे, किसी भी प्रकार का बोझ अनुभव नहीं होगा। निश्चय बुद्धि हो यह तो ठीक है, लेकिन निश्चय का रिटर्न है बाप को सदा का साथी बनाकर रखना। हम्म, ऐसा नहीं कि मैं हंड्रेड परसेंट निश्चय बुद्धि हूँ, लेकिन बाबा साथ में नहीं है। जो निश्चय बुद्धि होते हैं वो सदा बाप को साथ ही बनाकर रखते हैं। पल पल बाप का साथ हो, सदा साथ के अनुभव से संपन्न का अनुभव करेंगे। ऐसे लगेगा जैसे भरपूर है। जब बाप को अपना बनाया तो बाप का जो भी है सब अपना हो गया। हम्म कितना आसान है। जब बाप को अपना बनाया तो बाप का जो भी है सब अपना हो गया। हम्म तो हम भरपूर बन गए ना। सदा ईश्वरी नशे में और भविष्य देवपद के नशे में रहते हो। ये नेक्स्ट ग्रुप होगा। हम्म ईश्वरीय नशे और भविष्य देवपद के नशे में रहते हो। आज की मुरली में भी यही पॉइंट था, साकार मुरली में। संगम युग की प्रारब्ध क्या है?
बाप को पाना। हम्म संगम युग की प्रारब्ध क्या है? बाप को पाना। और भविष्य की प्रारब्ध देवपद पाना। तो दोनों प्रारब्ध की स्मृति रहती है। जिसको बाप मिल गया उसको नशा कितना होगा? बाप से ऊपर और कुछ नहीं। हम्म सबसे शक्तिवान, सबसे श्रेष्ठ, सबके ऊपर जो है वो हमको मिल गया तो कितना नशा होना चाहिए। बाप मिला तो सब कुछ मिला। हम्म पाना था सो पा लिया, सब कुछ मिल गया। सदा याद में रहने से जो भी प्राप्ति है उसका अनुभव कर सकते हो। याद नहीं तो प्राप्ति का अनुभव नहीं। सदा प्राप्ति के नशे में रहो कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। शक्तियां बाप की प्रॉपर्टी हैं तो बच्चे का उस पर अधिकार है। अधिकारी बच्चों के मन से सदैव यही गीत निकलेंगे, जो पाना था सो पा लिया। हम्म तो सदा ये गीत, एक गीत पहले बाबा ने क्या बताया शुरू में? वाह बाबा वाह ड्रामा, वाह मेरा भाग्य। और अभी दूसरा क्या है, कौन सा गीत है? जो पाना था वो पा लिया। नेक्स्ट पॉइंट, किसी भी प्रकार का विघ्न रास्ते चलते आवे तो निर्विघ्न रहने की तरीका आ गया है। विघ्न को हटाना सहज है या मुश्किल है? जब बाप का हाथ छोड़ते हो तो मुश्किल लगता है। अगर बाप सदा साथ हो रहे तो कोई मुश्किल नहीं। बाप का साथ छोड़ने से कमजोर हो जाते हो। कमजोर को छोटी बात भी बड़ी लगती है, बहादुर को बड़ी बात भी छोटी लगती है। कमजोर और बहादुर का अंतर क्या है? कमजोर को छोटी बात भी बड़ी लगती है और बहादुर को बड़ी बात भी छोटी लगती है। इसको लिख के रख सकते हैं स्लोगन। जब बाप साथ देने के लिए तैयार है, लेने वाले न ले तो बाप क्या करे? किनारा नहीं करो तो सदा सहज लगेगा।
नेक्स्ट पॉइंट, पांडव अर्थात बाप के साथ की स्मृति में रहने वाले। कल्प पहले भी पांडवों की स्मृति की विशेषता क्या गाई हुई है? पांडवों को नशा था, बाप हमारे साथ है। बाप के साथ का नशा होने के कारण चैलेंज करने वाले बने। चैलेंज की ना कि हम विजयी बनेंगे, चैलेंज का आधार था बाप का साथ। तो जब पांडवों के साथ की यह विशेषता गाई हुई है तो प्रैक्टिकल में कितना नशा होगा? गायन में उतना लिखा है तो प्रैक्टिकल में और कितना होना चाहिए? माया के बड़े बड़े महावीर की पांडवों के आगे क्या रिजल्ट हुई? विनाश को प्राप्त हुए। ऐसे माया के विघ्नों को पार करने वाले अनुभव करते हो कि माया से घबराते हो। किसी भी प्रकार के माया के विघ्न आवे, लेकिन त्रिकालदर्शी होकर अर्थात माया क्यों आती है और उसको भगाने की तरीका क्या है, यह सब जानने वाले। हम्म, माया आती है तो माया क्यों आती है उसको भी जानना है, माया को भी जानना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि माया के बारे में हम अनभिज्ञ हैं, हम्म, उसके बारे में भी जानना है। अर्थात माया क्यों आती है, उसका भगाने का तरीका क्या है, सब जानने वाले। माया आ गई क्या करें, ऐसे नहीं, ऐसे घबराने वाले नहीं। पांडवों का चित्र भी ग्वालों के रूप में दिखाते हैं, सदा ग्वाल बाल के साथ रहते थे, मनुष्य कृष्ण के साथ रहते थे, ऐसे दिखाते हैं। चैतन्य अपना जड़ यादगार देख रहे हैं, यह वंडरफुल बात है ना। हम चैतन्य में हैं और क्या देख रहे हैं हम सब, हमारे जड़ यादगार देख रहे हैं, यह वंडरफुल बात है ना। हम्म, लास्ट पॉइंट है, शक्तियों का या गोपिकाओं का यादगार है। खुशी से, खुशी में नाचना, पाँव में घुंघरू डालकर नाचते हुए दिखाते हैं गोपियों को। जो सदा खुशी में रहते उनके लिए कहते हैं खुशी में नाच रहा है। नाचते हैं तो पाँव ऊपर रखते हैं। ऐसे ही जो खुशी में नाचने वाले होंगे उनकी बुद्धि ऊपर रहेगी। देह की दुनिया व देहदारी में नहीं, लेकिन आत्माओं की दुनिया में आत्मिक स्थिति में होंगे। तो हमारा बुद्धि किधर नहीं रहना चाहिए? हमारा बुद्धि देह की दुनिया व देहधारी में नहीं रहना चाहिए, आत्माओं की दुनिया में आत्मिक स्थिति में रहना चाहिए। ऐसे खुशी में नाचते रहो, सदा खुशी किसको रहेगी? जो अपने को गोपिका समझते हैं। हम्म, सभी को क्या आज अनुभव करना है? अपने को गोपिका अनुभव करना है। हम्म, उनके लिए खुशी रहेगी। गोपिका का अर्थ है जिसका लगन सदा गोपी वल्लभ के साथ हो। अपने को गृहस्थी माता नहीं लेकिन गोपिका समझो। हम्म, बाबा जी कह रहे हैं अपने को गृहस्थी माता नहीं लेकिन गोपिका समझो। गृहस्थी शब्द ही अच्छा नहीं लगता है हम्म, बाबा को। हम्म, मीरा भजन है ना, कभी सुनिएगा। मीरा भजन सुन के उसका अर्थ निकालना पड़ेगा। हम्म, गोपिका समझो, गृहस्थी शब्द ही अच्छा नहीं लगता है। गोपिकाओं का नाम लेते ही सब खुश हो जाते हैं। जब नाम लेने से दूसरे खुश हो जाते हैं तो स्वयं गोपिकाएँ कितना खुश होंगी। हम्म, हमारा जड़ यादगार हम देख रहे हैं, अभी हम चैतन्य में हैं। चैतन्य में वही पात्र बचा रहे हैं तो कितना खुशी होनी चाहिए। हम्म, नशे में रहना चाहिए। अच्छा, ओम शांति। हम्म, दो मिनट साइलेंस में कंटेम्पलेट करेंगे मुरली को।
अच्छा, किसको कौन सा पॉइंट अच्छा लगा?
ओम शांति भाई जी।
हाँ जी, ओम शांति।
बाबा ने कहा कि गोपी का नाम सुनते ही इतने खुश हो जाते हैं, तो हम तो गोपियां हैं चैतन्य जो अपना आदि काल में, तो वो कितनी खुशी होनी चाहिए कि हम वो गोपियां हैं जिस जो दूसरों को खुश कर देते
हम्म। अच्छा।
हैं। ये बहुत अच्छा।
हाँ जी, नेक्स्ट कौन है? निर्मला बहन हो गए।
हाँ जी भाई जी, मैंने बोला अभी जो गोपी वल्लभ का जो याद, गोपी याद आते ही गोपी वल्लभ भी याद आ जाता है।
अच्छा, दीप्ति बहन।
शिव बाबा के बनाई हुई हम रचनाओं की याद आई।
ओम शांति।
हाँ जी।
हाँ, बाबा ने हमें सेवाधारी के बताया कि हमें चार छह घंटे की सेवा के लिए ही नहीं अपने को सेवाधारी का टाइटल देना, हमारे हर जो भी हमें सेवा मिले और उसमें हमें हाँ जी का पाठ करना है। और उसके अलावा हमारी जो स्मृति है वो स्मृति, वृत्ति, दृष्टि और कृति, इससे भी हम सेवा कर सकते हैं, क्योंकि हम जिससे सामना उस-, उसमें आते हैं, संगठन में आते हैं, तो ये भी हमारी सेवा होती है, क्योंकि इसी से ही हमारी वृत्ति द्वारा वायुमंडल को पावन बनाते हैं और दृष्टि द्वारा हम आत्माओं को बाप का साक्षात्कार भी कराते हैं, बाप की महिमा करते हैं, और कृति द्वारा हम अपने शेष कर्म के करने से अपने आप को निमित्त मानकर जब हम सेवा करते हैं तो अगलों को भी लगता है कि हाँ ये अच्छे सच्चे सेवाधारी हैं। ओम शांति।
ओम शांति, बहुत अच्छा।
नेक्स्ट कौन बताए?
ओम शांति।
हाँ जी।
ओम शांति। तो आज बाबा ने कहा कि बाबा का हाथ नहीं छोड़ना है। बाबा का हाथ पकड़ते हैं तो सबको अनुभव होगा कि कोई भी विघ्न आता है तो वो बहुत आसानी से पार हो जाता है, वो जैसे फील ही नहीं होता। तो बाबा का हाथ अगर हम छोड़ देते हैं तो फिर वो फिर विघ्न बहुत बड़ा लगता है, वरना बाबा तो ऐसे उड़ा के ले जाते हैं। तो बाबा ने कहा इस नशे में रहना चाहिए कि जैसे पांडव थे, उनको नशा था कि भगवान उनके साथ है, तो उन्होंने चैलेंज करी और उनकी जीत भी हुई। तो आप तो चैतन्य में हो, आप तो इस टाइम स्वयं बाबा हमारे साथ हैं, तो कितना नशा होना चाहिए। ओम शांति।
ओम शांति। और तारा बहन।
जी ओम शांति भाई जी। तो मैं भी बोलने वाली थी, चार पॉइंट्स जो सेवाधारी के होते हैं ना, स्मृति स्वरूप से हम समर्थ बनाते हैं आत्माओं को, आत्म अ- अभिमानी बनाते हैं, और वृत्ति द्वारा उसके वायुमंडल को जब हम पावन बनाते, शक्तिशाली बनाते हैं, और दृष्टि द्वारा जब हम यू नो आप स्वयं को भी और बाप अ, और बाप को साक्षात अ, साक्षात्कार कराते हैं, और कृति द्वारा जो अपने कर्म से हम अ, श्रेष्ठ कर्म करते हैं अ, निमित्त बन करके, तो हम हिम्मत दिलाते हैं, यू नो प्रेरणा दिलाते हैं आत्माओं के। तो जब सेवाधारी ये चारों सब्जेक्ट्स में जब सेवाधारी बनते हैं, I mean स्मृति वृत्ति दृष्टि कृति से, तो हम आत्माएं जब ऐसे फील करते हैं कि हमारी आराम अ, सेवाधारी रात दिन की आराम को भी त्याग करके सेवा सेवा ही आराम महसूस करते, सेवा में ही अपना आराम महसूस करते हैं, वो जस्ती समय सेवा में ही बिताते हैं। और जब आत्माएं फील करती हैं शीतलता, शक्ति और शांति महसूस करेंगे ना, तो इससे अनुभव होता है कि वो उनको प्राप्तियां हुई है। अ, तड़पती आत्माओं को भी सहज मंजिल मिल जाता है, अ, उनको महसूस होने लगता है। ओम शांति।
ओम शांति। अश्विनी बहन।
ओम शांति भाई जी। आज बाबा बोलते हैं कि हमें रात दिन यही स्मृति में रखना अपनी बुद्धि में कि हमें विश्व परिवर्तन करना है, विश्व की सेवा करनी है रात दिन। ओम शांति भाई जी।
जी ओम शांति।
हाँ जी।
ओम शांति भाई। आज अ, बाबा ने सत्संग की महिमा के बारे में बताया कि सत्संग की महिमा है तो सदा बुद्धि द्वारा सत बाप, सत शिक्षक, सतगुरु का संग करना, यही सत्संग है और इसमें रहने से हम सदा हर्षित और हल्कित रहेंगे। ओम शांति।
हाँ जी।
और बाबा ने कहा ना, खुशियों की खान मेरे साथ है, ऐसा हम अनुभव करेंगे ना। लास्ट सीजन का मुरली में भी बाबा ने खुशी में रहने के लिए कहा था, है ना। भग, भाग्य और भगवान इसका स्मृति में रखो ना, क्या मिला है। आज भी बाबा ने वही कहा, ईश्वरीय नशे और भविष्य देव पद के नशे में रहना, है ना। जब नशे होते खुशी रहते हैं। और दूसरी बताई हम्म, गोपिका, है ना, हम सच्ची गोपिका है। तो ये सुनते ही है ना, गोपी का नाम सुनते हम कितना खुशी होती है, हम सच्चे गोपिकाएं हैं। बाबा ने युक्ति बताई है खुशी में रहने के लिए।
हम्म।
जी वंदना सिस्टर बोलिए।
शांति भाई। बाबा कहते हैं आज ना ईश्वरी में से कितना है, ईश्वर से तो देवपद प्राप्त हो गया, संगम भी प्रालोक प्राप्त हुई, बाप मिला, भविष्य प्राप्त हो गया। तो ये सब नशे में कितना रहते हो, कितनी स्मृति रहते हो। बाप मिल गया तो सब कुछ मिल गया ना, इस कितना नशा रहता है। बाबा बोलते हैं मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ, ये सब अपने बाबा ने दिया है कि कितना नशे में रहते हो, ये स्मृति अपने को रहनी चाहिए। बाबा बोलते ये स्मृति में रखो। ओम शांति। हेलो, सुनाई दे ना?
हाँ जी।
हाँ जी। सो एक बात यहाँ है ना, ग्वाल बाल साथ रहते थे, है ना, पांडव। सो इसके बारे में भाई जी कुछ कहेंगे? हाँ, उसके पहले शैली सिस्टर का सुनेंगे और गौरी सिस्टर का सुनने के बाद शैली सिस्टर बोलिए जी।
जी। ओम शांति दीदी। आज की मुरली तो इतनी प्यारी है कि हर पल बाबा का साथ, हम हम सच्ची सच्ची गोपिकाएँ हैं। तो गोपी वल्लभ बाबा ने बोला ना, बाबा शिव बाबा गोपी वल्लभ है, तो हम उसकी सच्ची सच्ची गोपिकाएँ हैं। तो बाबा इसके लिए कल्प पहले का यादगार बताते हैं कि कैसे वो नाचती थी, और रासलीला में भी देखी कि कैसे वो रास चलती और हर एक को अपने साथ अ, श्री कृष्ण दिखाई देता था कि मैं उसी के साथ रास कर रही हूँ। तो इसी प्रकार इस संगम पर हम सब बच्चों को जो बाप मिला है, हर एक की अपना अपना, हर एक ने जब हम बाबा के साथ योग युक्त होकर रहते हैं तो ये हो नहीं सकता, बाबा ने भी बोला है कि ये हो नहीं सकता कि मैं आपका साथ ना दूँ। अभी ये अव्यक्त मिलन पर भी बाबा ने, बाबा मिलन पर यही बोला था <clears throat> कि जैसे कोई छोटी सी भी बात आए तो बच्चे, बाप हमेशा बंधा हुआ है लेने के लिए।
तो इसी प्रकार सदा बाप के साथ का अनुभव हमें करना है। और बेहद की दृष्टि बाबा ने बोला है कि हद की दृष्टि में स्थूल में तो चलो कोई एक चीज देगा, लेकिन अब बेहद का बाप मिला है तो बेहद का खजाना भी तो हमें मिला है ना साथ में। तो कोई भी ऐसा कोई भी हमारे पास आए तो खाली हाथ नहीं जाए, कुछ ना कुछ उसको देकर ही भेजना है। स्थूल में तो नहीं तो सूक्ष्म में है ना, उसको शुभ भावना, शुभ कामना, जहां उसको सहयोग की जरूरत है उसको सहयोग देना है। क्योंकि हम सदा अगर हमारा बाप भरपूर है, उसका भंडारा भरपूर है, तो हम उसके बच्चे भी तो मास्टर, अ, अ, जो भगवान, जैसे बाबा ने मुरलियों में भी बोला कि आप मास्टर भगवान हो, इस मुरली में नहीं लेकिन पिछली मुरली में एक बार आया था, बाबा ने बोला आप मास्टर भगवान हो। तो बाबा ने हमें संपूर्ण हमारे सारे भंडारे भरपूर कर दिए हैं, तो इसलिए हमारे भी प्राग दिल होना है और जो भी आए भरपूर होकर जाए। ओम शांति।
ओम शांति।
जी गौरी सिस्टर बोलिए।
ओम शांति। एक्चुअली मेरा क्वेश्चन अभी शैली दीदी ने थोड़ा सा एक्सप्लेन किया वो समझ में आया, लेकिन अ, थोड़ा पूछना था कि सेवा करने के जो जो चार ये बताए ना, स्मृति द्वारा, वृत्ति द्वारा, वो थोड़ा एक्सप्लेनेशन चाहिए था, समझ में नहीं आया थोड़ा।
हाँ जी, दृष्टि, वृत्ति, कृति और स्मृति, ये चार बताया ना।
हम्म। हाँ राइट, हाँ।
तो ये चार के बारे में सोचिए, हमारा दृष्टि कैसे होना चाहिए, वृत्ति कैसा होना चाहिए, कृति कैसा होना चाहिए और स्मृति कैसे होना चाहिए। तो पहला आता है स्मृति।
और
स्मृति माना हमारा जो संकल्प है,
हाँ।
हमारा संकल्प इतना श्रेष्ठ होना चाहिए जिससे दूसरों को मोटिवेशन मिले। इसके लिए बाबा स्मृति स्वरूप बोलते हैं, समर्थी स्वरूप बोलते हैं।
ओ, हाँ।
ऐसा हमारा स्मृति होना चाहिए, दूसरों को मोटिवेशन होना चाहिए। हमारे संपर्क में आने से, हमारा स्मृति से उनको समर्थी बनाना है, समर्थ बनाना।
ओके, हाँ।
और वृत्ति से क्या बनता है? हमेशा वृत्ति मीन्स एक्चुअली इंग्लिश में जो इंग्लिश मुरली में ट्रांसलेट करते हैं वो ठीक ट्रांसलेशन नहीं है, एटीट्यूड करके ट्रांसलेट करते हैं। लेकिन वृत्ति क्या है?
हाँ।
हमारा जो संकल्प निरंतर स-, चलता है वो वृत्ति बनेगी। जैसे आपके लिए किसी ने कुछ बुरा बात कही तो आप क्या करेंगे, उसी, उसी के बारे में सोचते रहेंगे सारा दिन। आप मना आपके लिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन किसी को,
हाँ, राइट राइट, हाँ।
किसी के, हमको किसी ने कुछ बताया तो हमको सारा दिन वही चलता रहेगा, उसने क्यों मुझे ऐसा बताया, उसने क्यों डांट लिया मुझे, तो वो वृत्ति बन जाता है।
हम्म,
संकल्प जो रिपीटेड चलता है ना, वो वृत्ति।
हाँ।
हाँ, वृत्ति से क्या होता है, संकल्प रिपीटेड, इसलिए व्रत बोलते हैं। व्रत माना सर्कल, संकल्प जो चक्र में घूमता है वो वृत्ति बनती है।
अच्छा, मीन्स अच्छे संकल्प अगर हम ज्यादा से ज्यादा करेंगे तो वायुमंडल में अच्छे संकल्प का, हाँ, ऐसे ऐसे बोल रहे हैं ना?
और हाँ हाँ, संकल्प बार बार चलाने से वही कंटिन्यूस चलता रहेगा तो वायुमंडल चेंज होगा।
हम्म, हाँ।
इसलिए आप भट्टी में जाइए, भट्टी में क्या होगा, उधर वृत्ति का प्रभाव रहता है, अर्थात जो सभी मिलके संकल्प बार बार वही कर रहे हैं तो भट्टी में अंदर जाते ही क्या आपका अनुभव होगा, वायुमंडल इधर अलग है।
हाँ, राइट।
सेवा केंद्र में जाएंगे तो इधर वायुमंडल अलग है, क्योंकि वृत्ति का प्रभाव है।
हम्म हम्म।
दृष्टि हमारा ऐसा होना चाहिए, किसी को भी दृष्टि देंगे तो उनको साक्षात्कार का अनुभव होगा, स्वयं का और बाप का। अर्थात हम चैतन्य देवता हैं, जो हमारा जड़ चित्र था वो हम चैतन्य में जा रहे हैं तो हमारा दृष्टि कैसे होना चाहिए?
हाँ
उनको दृष्टि देंगे तो उनको हमारा वास्तव स्वरूप का साक्षात्कार होना है और बाप का साक्षात्कार होना है।
हाँ। ओके।
ये हमारा दृष्टि। और कर्म में आने से तो बाबा ने इसके बारे में चार पॉइंट बताया ना, शीतलता का अनुभव हो दूसरों को, शक्ति का, शांति का और सुकून का अनुभव हो।
हाँ। हाँ।
ये चार पॉइंट बाबा ने बताए।
हाँ।
कर्म में आने से दूसरों का अनुभव होना चाहिए, ऐसे नहीं कि हम बहुत बड़ा योगी हैं और कर्म में आने से दूसरों को दुख हो रहा है, हम गुस्सा कर रहे हैं। लेकिन इसके लिए भी एक पॉइंट बताया बाबा ने, दूसरों का कुछ भी पात्र हो लेकिन हम हमारा स्थिति तो वो अच्छा पात्र हो बुरा पात्र कर रहे हो, लेकिन हम हम तो वाह वाह कहते रहे दूसरों का पात्र देख के।
ओके, हाँ हाँ। हम्म,
हम सिर्फ हमारे बारे में सोचेंगे, दूसरों के बारे में नहीं सोचेंगे। हाँ, हमारा कृति ऐसा होना चाहिए दूसरों को सुकून मिले।
ओके, आया समझ में, thank you.
तो ये चार, चार पॉइंट।
ओम शांति भाई जी, इसमें थोड़ा सा एडिशन कर सकती हूँ?
हाँ जी बिल्कुल करिए।
हाँ जी, जैसे बहन का क्वेश्चन था दृष्टि वृत्ति कृति, है ना, तो इसमें सबसे पहले तो हमारी दृष्टि कौन सी है? हमारी आत्मिक दृष्टि है। सबसे पहले बाबा ने हमारी दृ- स्मृति, सबसे पहले स्मृति क्या दिलाई बाबा ने हमें कि हम आत्मा हैं। अब आत्मा है तो हमारी दृष्टि भी बन गई आत्मिक, है ना। अब ये दो तो हमारे चर्म चक्षु हैं जिसमें हम सबको देह देखते थे। अब हमारी आत्मा, आत्मिक दृष्टि तीसरी, तीसरी आंख खोली है बाबा ने, जैसे शंकर का भी यादगार दिखाते हैं ना, उनके मस्तक में उनकी आंख खुल गई तो माना कि क्या और विनाश हो गया, तो माना हमारी तीसरी आंख खुल गई और सबसे पहले हमारे अंदर विकारों का विनाश होना शुरू हुआ, हमारी बुराइयों का, है ना, विनाश होना शुरू हुआ।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद दृष्टि हमारी चेंज, स्मृति चेंज हुई, दृष्टि हमारी चेंज हुई, सब मेरे आत्मा भाई हैं, ना। उसके बाद दृष्टि वृत्त, फिर उस बना वृत्त, वृत्ति, वृत्ति माना वृत्त, वृत्त माना कि हम दो तरीके से वृत्ति को ले सकते हैं।
हम्म।
एक तो हमारा है व्रत, व्रत क्या है हमारा कि एक बाप दूसरा ना कोई, है ना, हमने ये पवित्रता का व्रत लिया है।
हम्म।
तो जब एक बाप दूसरा ना कोई, तो हमारे साथ ही इसके साथ दृष्टि भी चेंज हो गई, अब कृति भी हमारी चेंज हो गई। जब हम, हम हमारे कर्म भी जो है शुद्ध और पवित्र होने शुरू हुए, क्योंकि प्रि-, अ, पवित्रता का व्रत लिया ना हमने, तो क्या हुआ कि वृत्त और उसके साथ वृत्ति, वृत्त वृत्त बोलते जैसे भाई जी ने भी बोला, बहुत सुंदर उन्होंने एक्सप्लेन किया कि वृत्त माना सर्कल, साइकिल।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जिस संकल्प को हम बार बार क्रिएट करते हैं तो हमारे इर्द गिर्द वो एक सर्कल माना एक ऑरा क्रिएट करता है। अब वो, वो ऑरा, वो वाइब्रेशंस दूर दूर तक फैलाता है और उस ऑरे के अंदर आने वाली हर आत्मा के अगर नेगेटिव संकल्प भी हों वो भी पवित्र बनते हैं, है ना। उस सर्कल में एक वायुमंडल क्रिएट कर, क्रिएट करता है ना ये वृत्त, अ, हमारा जो हमारा प्रकंपन है, हमारी वाइब्रेशंस हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार से हमारे जब सोच भी चेंज हो गई, हमारी आंग-, दृष्टि भी चेंज हो गई, तो हमारे कर्म में वो चीजें आनी शुरू हो जाती हैं। सबसे पहले सोच में आती है चीज, उसके बाद वो धीरे धीरे जब उसको हम पुरुषार्थ करते रहते तो वो हमारे कर्मों में भी आना शुरू होता है। स्मृति में हमारे हर समय बाबा के मुरलियों के चिंतन चल रहा है, उनके संकल्प, बाबा ने जो हमें संकल्प दिए वो चल रहे हैं, तो हमारे कर्म भी श्रेष्ठ होने शुरू होते हैं। तो इस प्रकार सबसे पहले स्मृति, स्मृति को चेंज करना, जो जो बाबा ने बताया, बाबा की मुरलियों के, बाबा के मुरली में मतलब एक बाप दूसरा ना कोई, हमें ये व्रत लेना और इस व्रत से हमारी वृत्ति चेंज हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
ओम शांति।
वेरी गुड।
हाँ, थैंक यू।
शुक्रिया बाबा।
ओम शांति भाई जी, आपने ये बोला था जो भी हमारे संपर्क में आए उसको चार चीजें मिली, तो शक्ति, शांति, शीतलता और क्या थी चौथी चीज?
ओम शांति।
हाँ, मुरली में था ना, एग्जैक्ट वर्ड क्या था? सुकून व वैसा कुछ, अ, वो शब्द नहीं बाबा ने प्रयोग किया। देखिए आज के मुरली में
शीतलता बोला था भाई जी, शीतलता।
शीतलता, शांति, शक्ति और उसके बाद एक लाइन।
शीतलता, शक्ति, शांति और
आपने, हाँ, आपने सुकून बोला था उस टाइम। हाँ।
हाँ, मुरली।
हाँ, तीन शब्द तो इसमें लिखे हैं। और एक।
कहते हैं कि जब कोई किसी का हमें सहारा मिल जाएगा तो हमें, हाँ सहारा है ना, तो जैसे हम कोई हार्ड वर्क कर रहे होते हैं तो हमें इमीडिएट उसका किसी का सहारा मिल जाता है, उस सेवा को में मदद मिलती है।
हाँ, सहारा।
तो ये एक सहारे का भी अनुभव होता है। यदि कोई नहीं मिलता तब भी हम बाप को बुलाते हैं तो उसका भी हमें अनुभव होता है कि मेरे में शक्ति आ जाती है। ओम शांति।
सहारा शब्द यूज किया था, जैसे हम सहारे के नीचे हैं, बाबा के सहारे के अंदर हैं।
ऐसा अनुभव होगा। और हमारे सहारे के अंदर दूसरों का अनुभव कराना है।
किसी एक बहन ने और पूछा था भाई जी, वो ग्वाल वाल का कुछ पूछा था, उसको भी आप।
जी मैं यही पूछ रही थी, पांडवों का चित्र भी ग्वालों के रूप में दिखाते हैं, सदा ग्वाल बाल साथ रहते थे, इस लाइन का क्या अर्थ है?
शायद बाबा ने ये कहा है कि ऐसा दिखाते कृष्ण के साथ ग्वाल बाल को दिखाते हैं तो वो सब सदा साथ रहते थे।
हम बच्चे और बाबा,
इसी तरह से हमको भी क्या करना है, अभी भगवान के साथ हम भी साथी हैं, जैसे खुदा दोस्त है, खुदा को दोस्त बना के उनके साथ रहना है।
हम सब ग्वाल बाल हैं बाबा के साथ, श्री कृष्ण जैसे रहते थे साथ में।
हाँ जी। इसलिए गोप गोपियां बोलते हैं ना, सिर्फ गोपियां नहीं, गोप गोपियां।
क्योंकि सेवा में जो पांडव हैं वो हार्ड वर्क वाले जो भारी काम होते हैं पांडवों को लेना पड़ता है, तो वो इतनी खुशी खुशी से कार्य करते हैं कि उनका काम करना ऐसा लगता है कि जैसे ये नाच नाच के काम कर रहे हैं। तो इतना मतलब उनमें बल भरा होता है, क्योंकि गोपिकाएं जो होती हैं वो नाजुक होती हैं, तो उनको सहज काम दिए जाते हैं। तो हम ये भी भाव ले सकते हैं पांडवों को जो सेवा मिलती है ना। और प्रैक्टिकल ये एक अनुभव ये है कि जो अभी हम सब कर रहे थे विचार सागर, कि जब हमें मधुबन में सेवा मिलती है या कहीं और भी रिट्रीट सेंटर में सेवा मिलती है, तो ये हमारा वहां पर प्रैक्टिकल जब हम इम्प्लीमेंट करते हैं उसको, तो तब हमारा एक दो दिन के बाद ऐसा नेचर बन जाता है, मीन्स वो नेचुरल हो जाता है। तो इसलिए जिसको सेवा मिली हो मिले तो वो जरूर इसको यूज करेगा, तो उसकी ये ऐसी दृष्टि वृत्ति सब नेचुरल हो जाएगी।
हम्म,
ओम शांति।
हाँ जी।
जी, हम्म, ऐसे तो टाइम हो गया है ना। सेवाधारी कैसे बनना है, बाबा ने सात पॉइंट यहाँ एक्सप्लेनेशन किया है, है ना। हमारा संपर्क में आने से क्या क्या उनके प्राप्ति होना है, तो वो सेवाधारी कैसे रहता है बताया है। तो फिर से आप उस पॉइंट्स को दोहराइए पेज नंबर वन ट्वेंटी थर्ड पर। सो भाई जी फिर से आप एक टाइम होमवर्क याद दिलाए और टाइम भी हो गए, सभी पोल का भी आंसर देंगे।
पहले क्या, क्या बताया था मैंने शुरू में बताया था ना?
और वही बाबा आपने बताया था ना, आ, शीतलता शक्ति का अनुभव हो, सहारे का अनुभव हो, है ना। हम सच्चे सेवाधारी है, हम संपर्क में आए, हाँ ऐसे।
हाँ हाँ, वही चेक करना है होमवर्क के लिए, क्योंकि हमारा जो जो भी हम कर रहे हैं उसका प्रूफ क्या है। प्रूफ तो कर्म में ही होता है, दूसरा दूसरों का दूसरों का अनुभव हो रहा है हमसे या नहीं हो रहा है, यही प्रूफ है ना। इसलिए हमको चेक करना है आज के दिन कौन कौन हम हमसे मिले थे और हमने उनको क्या अनुभूति कराई, क्या ये चार बातों का अनुभूति कराया।
कौन सा? शीतलता, शांति, शक्ति और सहारा, ये चार बातों की अनुभूति मैंने कराया नहीं कराया? एक बार चेक कीजिए सोने के पहले कौन कौन मिले थे और क्या क्या अनुभव कराया मन हमने उनको। और कल ऐसा ना हो कि दूसरे निराश हो के हमके साथ मिलने के बाद निराश हो गए, जो एक्सपेक्टेशन उनमें था वो नहीं मिल सका, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये होमवर्क है।
जी, उसके साथ हम खुशी में रहना है, है ना? खुशी में रहने के लिए बाबा ने कहा सच्ची गोपिका, हाँ, ये अनुभव करेंगे, मैं गोपिका हूँ, है ना, गोपी वल्लभ की गोपिका हूँ, ये इसका भी हम अनुभव कर सकते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बताइए। हम्म।
ठीक, ठीक है। हम्म, सभी पोल का आंसर देना, सभी मेन स्क्रीन पर आकर के आई थिंक कईयों ने दिया है, ट्वेंटी मेंबर्स ने दिया है, और किसी को करना है तो। अच्छा,
अच्छा, ठीक है, ओम शांति सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति। ओम शांति, शुक्रिया, गुड नाइट, सभी का धन्यवाद।